Rajasthan vidhansabha चुनाव का बिगुल बज चुका है और फर्स्ट इंडिया अपना खास शो विधानसभा लेकर आ पहुंचा है जोधपुर जिले की भोपालगढ़ विधानसभा सीट पे। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ डिंपल शर्मा और बात कर लेते हैं विधानसभा चुनावों की। और जैसा कि मैंने आपको बताया, भोपालगढ़ विधानसभा सीट पर इस वक्त हम मौजूद हैं। पिछले 25 सालों की बात करें तो उन्नीस सौ अट्ठानवे, दो हज़ार तीन में यहाँ पर कांग्रेस काबिज थी और कांग्रेस का ही मजबूत गढ़ माना जाता था। लेकिन दो हज़ार आठ और तेरह में भाजपा यहाँ पर आई। भाजपा ने वो किला ध्वस्त किया जो कांग्रेस का मजबूत किला था। और उसके बाद पिछले चुनावों की बात करें दो हज़ार अठारह में आरएलपी यहाँ पर अपनी जीत का परचम लहरा चुकी है। बात यहाँ पर दोनों तीनों पार्टियों से यहाँ पर होंगी, क्योंकि चुनौती चुनावी मैदान में तीनों ही पार्टियों के लिए होंगी। दो हज़ार अठारह के विधानसभा चुनाव अब तक का जो एमएलए का रिपोर्ट कार्ड है उस पर भी बात होगी कि कितने ऐसे काम है जो जनता के मुद्दों को लेकर पार्टी ने किए हैं और कौन से ऐसे काम है जिनके कामों को लेकर पार्टी चूक गई। बात यहाँ पर होगी, आमने सामने यहाँ पर पार्टियां हैं, बयानबाजी में बात नहीं, मीडिया में बात नहीं, बात यहाँ पर आमने सामने, पक्ष यहीं पर है, विपक्ष यहीं पर है, सवाल भी यहीं पर होंगे, प्रतिक्रिया यहीं होगी, जवाब भी यहीं पर होंगे। और बात अभी तक की ऑलमोस्ट हर विधानसभा में हमने ये जान लिया, कुछ एक विधानसभाएं हमारी और बची है जिनमें हम चुनावी रिपोर्ट कार्ड खंगालेंगे और उन मुद्दों को भी टटोलेंगे जो जनता के मुद्दे हैं, जिनके आधार पर सत्ता में सरकार को बिठाती है, लेकिन वो वादे कितने पूरे होते हैं और कितने अधूरे रह जाते हैं, उसी पर आज चर्चा करेंगे।
बिल्कुल नमस्कार, मैं तृप्ति गौतम और लगातार जो सरगर्मी है चुनाव की वो जारी है। यहाँ पर अब कुछ ही दिनों में विधानसभा चुनाव होने हैं, सारी ही बातें खुलकर सामने आ जाएंगी, तस्वीर साफ हो जाएगी। इस जगह की अगर बात कर ले तो 2008 के बाद में अनुसूचित जाति के लिए ये जो जगह है वो आरक्षित हो गई। 98 की बात कर ले, 2003 की बात कर ले, दोनों में यहाँ पर कांग्रेस रही। उसके बाद में 2008 की बात कर ले और 2013 की बात कर ले, दोनों में यहाँ बीजेपी रही। ऐसा कौन सा काम यहाँ पर कांग्रेस या बीजेपी ने नहीं किया जो कि 2018 में यहाँ पर जो मौका है वो आरएलपी को दिया गया। यहाँ पर जनता ने भरोसा आरएलपी पर जताया, लेकिन जरा भाजपा से ही जान लेते हैं कि ऐसा कौन सा काम नहीं हुआ था या ऐसे कौन से काम रह गए थे, जनता ने 2018 में आरएलपी पर भरोसा क्यों जताया?
2018 में उससे पहले बीजेपी यहाँ पे दो बार जीती थी और 2018 में हमारे पड़ोस से हनुमान जी ने नई पार्टी बनाई आरएलपी, तो ये जाट बाहुल्य क्षेत्र होने के कारण लोगों ने सोचा कि हनुमान जी मुख्यमंत्री बनेंगे, और इसलिए और सीट थी शेड्यूल कास्ट की, तो सबों ने सोचा कि भाई अपन को तो वोट देने हैं तो अपन क्यों ना हनुमान जी को देते हैं, वो मुख्यमंत्री बनेंगे। इस वजह से हम ये सीट लूज कर गए।
तो कह सकते हैं किसी विकास कार्य में कोई कमी नहीं रही, जबकि जो अभी रीजन इन्होंने दिया उसी की वजह से जो सीट है वो आरएलपी की ओर चली गई, कब्जा जो है आरएलपी का हो गया।
आज़ादी के बाद में भोपालगढ़ में विकास शुरू ही बीजेपी ने किया। आप जो सड़कें देख रहे हो भोपालगढ़ में, आप चमचमाती हुई सड़क पे बनारस से आए होंगे तो वो सड़क बीजेपी की देन है। बाईस इक्कीस सौ तो हाईवे बनी है भोपालगढ़ में, फर्स्ट बार दो हाईवे ही है, ये बीजेपी का देन है। भोपालगढ़ में महाविद्यालय बना, ये बीजेपी ने बनवाया। तो काम बीजेपी ने सैकड़ों किए हैं। दूसरे पानी, लाइट, ये किसान क्षेत्र है, यहाँ लाइट छः घंटे आती थी, वो भी नियमित उच्च गुणवत्ता के साथ। लेकिन आज स्थिति ये है लाइट की, तीन घंटे बिजली आती है, वो भी बीस टुकड़ों में। तो किसान बहुत त्रस्त है यहाँ का और इस बार पूरा परिवर्तन करके रहेगा। बीजेपी की सरकार रिपीट होगी और भारतीय जनता पार्टी कमल खिलाएगी भोपालगढ़ में दोबारा।
देखिए डिम्पल, कह सकते हैं यहाँ पर जब ये सवाल पूछा गया कि ऐसे कौन से काम थे, जो कि सवाल जो है कांग्रेस से भी पूछा जाएगा कि 98 और 2003 के बाद में कांग्रेस को मौका क्यों नहीं मिला, बीजेपी को मिला, आरएलपी को मिला। लेकिन जब बीजेपी से ये सवाल किया गया तो उनके जवाब कुछ कह सकते हैं अलग थे। एक का ये कहना है कि उसके पीछे रीजन ही कुछ और है, विकास कार्य कोई भी ऐसा मुद्दा नहीं है। और दूसरे का ये कहना है कि बीजेपी ने यहाँ पर इतने काम किए, चाहे सड़कों को लेकर हो, चिकित्सा को लेकर हो, शिक्षा को लेकर हो, सारे क्षेत्रों में बीजेपी ने यहाँ पर काम किए हैं और वो काम गिनवाए भी हैं।
देखिए, आमतौर पर तृप्ति, जिस विधानसभा में हम जाते हैं हर जगह एक बात सामने आती है कि या तो भाजपा या कांग्रेस, और अगर दोनों ही पार्टियां काम नहीं कर रही है तो किसी तीसरे विकल्प के साथ जनता जाएगी। लेकिन सवाल कांग्रेस से इसलिए होगा कि पिछले 25 सालों की बात कर ले तो पिछले 25 सालों में 10 साल यानी कि दो बार चुनावों में मौका कांग्रेस के पास भी था। एक बार भाजपा को मौका मिला, कांग्रेस को मौका मिला, कांग्रेस का मजबूत गढ़ था। ऐसा क्या कारण हुआ कि पहले भाजपा ने गढ़ छीना और उसके बाद आरएलपी यहाँ पर काबिज हो?
देखिए, 2008 में जब ये सीट रिजर्व हुई तो उसके बाद में कांग्रेस लगातार इस सीट को हार रही है, तो उसके अंदर हम आत्ममंथन भी कर रहे हैं और लास्ट टाइम भी हम मतलब बहुत कम मार्जिन से हारे थे और भाजपा यहाँ पे तीसरे नंबर पर रही थी। उसके बावजूद भी माननीय मुख्यमंत्री ने इस क्षेत्र के विकास के लिए उन्होंने कहा कि भाई हम कभी भी भेदभाव नहीं करते, चाहे हमारा विधायक है चाहे नहीं है। माननीय मुख्यमंत्री ने जिस तरीके से रोडों के लिए भी आपको पता होगा तेईस चौबीस के बजट के अंदर भी दो हज़ार करोड़ दिए, हर एक मतलब विधानसभा को दस करोड़ दिए इसी बजट के अंदर। इस पूरे क्षेत्र के अंदर चार महाविद्यालय हैं, जिसमें से तीन महाविद्यालय हमारे राज्य में खुले। उसके अलावा उप जिला अस्पताल जो खुला, पहले सीएचसी था, तमाम चिकित्सा, स्वास्थ्य, पानी, बिजली और सड़क, इन चीजों में काम हुआ है और इसके अंदर भेदभाव नहीं किया।
तो ये माना जाए शिक्षा, चिकित्सा, पानी, बिजली और सड़क, पांचों चीजों में काम हुआ है।
जो भी था, चाहे यहाँ स्टेडियम, मॉडल स्टेडियम बनाने की बात हो, चाहे जो स्टेट हाईवेज को अपग्रेड करने की बात हो, और पूरी तरीके से यहाँ पर अब जैसे बस स्टैंड भी बनने वाला है और आसपास के इलाके के अंदर भी आप हर ग्राम पंचायत के अंदर जाके देखेंगे तो महात्मा गांधी जो अंग्रेजी माध्यम स्कूल हर ग्राम पंचायत पे खुले हैं और पूरी तरीके से क्षेत्र का विकास हुआ है।
देखिए, चूंकि यहाँ पर मौजूदा स्थिति की बात कर ले, राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी के विधायक यहाँ पर हैं और अगर बात यहाँ पर अभी मौजूदा स्थिति की की जाए, क्योंकि इससे पहले 25 सालों में एक मौका आरएलपी को मिला, अगर पिछले चुनावों की बात कर ले, इससे पहले मौका दोनों ही पार्टियों के साथ था, क्या कारण मानते हैं?
जनता ने दोनों पार्टियों को नकार कर राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी को मौका दिया है और उस मौके पे पार्टी पूरी खरी उतरी है। आज हम देखते हैं कि जोधपुर जिले के अंदर जो टॉप पे जो विधायक हैं वो आरएलपी के भोपालगढ़ विधायक हैं। सबसे ज़्यादा काम भोपालगढ़ विधानसभा में हुआ विधायक कोष से। आप दूसरे बहुत सारे काम देख सकते हैं। दो महाविद्यालय अभी यहाँ भोपालगढ़ में खुले हैं इसी सत्र में, महिला महाविद्यालय।
उप जिला अस्पताल भोपालगढ़ में स्वीकृत हुआ है और भी बहुत सारे काम हैं जो सरकार से अगेंस्ट
पर अगर इन मुद्दों की बात कर ली जाए, शिक्षा, चिकित्सा, पानी, बिजली और सड़क, इन पांच मुद्दों में से बताइए पांचों चीजों पर काम हुआ है या नहीं हुआ है?
विधानसभा जितनी विधायक की पावर होती है अपनी ओर से पूरी कोशिश की गई है, वो सरकार में नहीं है। सरकार में नहीं रहते हुए भी जो काम भोपालगढ़ में विधायक कोष से उन्होंने अपना पूरा पैसा यहाँ पर लगाया।
विधायक कोष से सारा पैसा लगा है। मौजूदा स्थिति में आरएलपी से यहाँ पर विधायक है, लेकिन बात भाजपा और कांग्रेस दोनों से की है। कहीं ऐसा ना हो, क्योंकि हर जगह जहां पर हम जा रहे हैं कई जगह ऐसी भी बातें सुनने में आ रही है कि दोनों ही पार्टियों के साथ नहीं जाके किसी तीसरी विकल्प के साथ जाएंगे, चाहे वो किसी भी पार्टी से हो, ना कि सिर्फ आरएलपी बल्कि वहां से भी हो, कोई निर्दलीय हो, कहीं से भी हो। लेकिन कहीं ऐसा ना हो, क्योंकि अभी तक Rajasthan में तो भले ही रिवाज रहा है भाजपा और कांग्रेस का, लेकिन एक एक करके अगर विधानसभा चुनावों में पार्टियां काम नहीं करेगी तो आने वाले समय में क्या पता स्थिति कुछ और हो।
बिल्कुल डिम्पल, आपने सही कहा, जनता को जब काम नहीं दिखता, विकास कार्य नहीं दिखते, तो वो तीसरे विकल्प की ओर बढ़ती है, क्योंकि विधायक कोई भी हो, चाहे कांग्रेस का हो या फिर भाजपा का हो या थर्ड पार्टी का हो, लेकिन काम ना करेगा तो आगे जाके थर्ड फैक्टर की ओर जनता जाएगी। लेकिन अगर मेरा सवाल यहाँ पर भाजपा से है, दस साल मौका मिला, एक के बाद एक, पांच साल पहले थे, उसके बाद में वापस से मौका मिला, तो कौन से ऐसे काम नहीं हुए, कौन से आपने ऐसे काम करवाए जिसको लेकर इस बार जनता से वोट की अपील करेंगे?
भारतीय जनता पार्टी ने काम खूब किया था, विकास यहाँ खूब हुआ था। वसुंधरा जी की सरकार में बहुत से काम हुए। यहाँ वोट मांगने का विकास में बहुत सी कमियां हैं अभी भी। अब ये महाशय जी कोई कह रहे थे कि उप जिला चिकित्सालय, चिकित्सा स्वास्थ्य सभी से भोपालगढ़ एक ऐसी जगह है जहाँ ग्रामीण क्षेत्र के बहुत से लोग रहते हैं। ग्रामीण क्षेत्रों की सड़कें अभी भी टूटी पड़ी है, लाइट आ नहीं रही है, पानी की समस्या जस की तस है, रोड नहीं है। व्यवस्थाओं के नाम पे ऊपरी आवरण मंडा जा रहा है और बताया जा रहा है कि सड़क।
चलिए, ये तो इन, इस टाइम की बात हुई जब यहाँ पे आरएलपी है, लेकिन उस टाइम की बात कर लेते हैं जब यहाँ पर भाजपा थी, तो कौन से ऐसे काम किए गए जिसको लेकर जनता उम्मीद वापस भाजपा पर जताए?
भाजपा ने वसुंधरा जी की सरकार थी जो ये बावी से लेके कुचेरे वाली रोड भाजपा के वसुंधरा जी के राज में ही बनी थी। और अभी जो हमारे केंद्र सरकार के हमारे केंद्र में मंत्री है गजेंद्र सिंह जी शेखावत, उनतीस हजार करोड़ रुपए पानी के लिए सेक्शन हो चुके हैं। ढाणियों में आप जाके देख तो शहरों में तो फिर भी फिलहाल स्थिति ठीक है, यहाँ से थोड़ा सा बाहर दो किलोमीटर जाके देखो महिला दो दो किलोमीटर से पानी लेके आती है। इस कांग्रेस सरकार ने कुछ काम नहीं किया। और लाइट बिजली में तो इतनी विफल रही है कि मतलब शाम पड़े किसोना का टाइम होता है और ये बिजली काट देती है।
चलिए, मूलभूत सुविधाओं की यहाँ पर बात हो रही है जिसपे ये कहा जा रहा है कि कांग्रेस सरकार ने काम नहीं किया। भाजपा जब यहाँ पर थी तो क्या बिजली, पानी और जो सड़कों की बात यहाँ पर की जा रही है वो सब सही था?
बिल्कुल, वसुंधरा जी के राज में गौरवपथ है जो हर गांव में हुआ, एक भी पंचायत ऐसी नहीं थी जिसमें गौरवपथ नहीं हुआ। और रोडों के मामले में वसुंधरा जी के कार्यकाल में बहुत कुछ रोडे का विकास हुआ, ठीक है। पानी के मामले में आज हमारे भोपालगढ़ के अंदर शुरू से रतकुड़िया मालकलाव टू रतकुड़िया योजना थी, लेकिन पिछले चार साल से उस योजना में भी बिल्कुल पानी नहीं आ रहा। मतलब अगर जो सीधी मालकलाव टू ये नहर परियोजना थी, अगर वो रतकुड़िया गांव पहुंची, हमारे गांव रतकुड़िया में भी पानी नहीं आ रहा था।
कह सकते हैं कि जब इतना सारा काम यहाँ पर कांग्रेस ने करवाया तो जनता आरएलपी के साथ क्यों गई, और अगर इतना सारा काम यहाँ पर हुआ है तो जनता ने बीजेपी को ही वापस मौका क्यों नहीं दिया, हैट्रिक क्यों नहीं कराई उनकी जीत की? सवाल यहाँ पर कांग्रेस से भी है कि जितनी बातें, जितने आरोप यहाँ पर बीजेपी के द्वारा लगाए जा रहे हैं कि कांग्रेस के राज में यहाँ पर नहीं हो, तो कांग्रेस का राज तो 98 और 2003 का था। आरएलपी से जरा पूछिए कि विधायक उनका है, यहाँ पर आम जनता जो है वो परेशान क्यों है, कौन से ऐसे मुद्दे जिसको लेकर वो काम नहीं कर पाए?
देखिए बिल्कुल तृप्ति, 1980 के इलेक्शन के बाद ये कह सकते हैं पांच बार यहाँ पर कांग्रेस जीती, कांग्रेस का मजबूत किला इसको इसलिए कहा गया था, लेकिन दो बार भाजपा जीती और उसके बाद तीसरा मौका आरएलपी को दे दिया गया। जनता देख सकी है कि काम क्या हुआ है पांच सालों में। कहीं ऐसा तो नहीं है कि इससे दोनों ही पार्टियां, भाजपा से भी इस पर सवाल किया जाएगा, कांग्रेस इससे कहीं आ, मतलब बैकफुट पे आ जाएगी।
नहीं, कांग्रेस बैकफुट पे तो नहीं आएगी। कांग्रेस ने काम किया। माननीय मुख्यमंत्री जी की जितनी भी योजनाएं हैं उन योजनाओं आप देखिए, जो इंसान साधारण आदमी क्या अच्छे से अच्छे इंसान भी पढ़ा लिखा या नौकरीदार आदमी भी इलाज नहीं करवा पाता था, चिरंजीवी योजना के मार्फत जा रहा है। सरकारी कर्मचारी गोल्ड पेंशन दे दी, तो उससे भी बहुत बड़ा लाभ हो रहा है। और विकास के कामों का अगर हम देखेंगे तो विकास कामों कहीं पर भी पीछे नहीं रही सरकार।
चलिए, राज्य सरकार की योजनाओं पे तो आप बात कर रहे हैं, लेकिन उसके साथ साथ और भी तो चीजें थी। मौका यहाँ पर इतना था कांग्रेस के पास, पहले भाजपा के पास गई सीट, फिर उसके बाद अब आरएलपी को मौका दिया। क्या कारण मानते हैं? क्या जातिवाद था, व्यक्ति पे चुनाव था, पार्टी पे चुनाव था?
देखिए, भोपालगढ़ Rajasthan की वो विधानसभा क्षेत्र है, किसान जागृति केंद्र रहा यहाँ से। यहाँ हमेशा भोपालगढ़ का जो आंदोलन भी रहे हैं, कई तरह से जो पूरे देश भर में एक संदेश था, यहाँ बहुत ही जागरूक मतदाता है और हमेशा बदलाव की ओर रहते हैं। तो इस बार यहाँ पर जो जनता ने एमएलए नहीं होते हुए भी लंबे टाइम से यहाँ दो बार बीजेपी भी रही, मगर इस बार जो Rajasthan के मुख्यमंत्री अशोक जी गहलोत साहब ने जोधपुर जिले में जो विकास किया है,
अच्छा, आप ये मानते हैं कि बदलाव की स्थिति के चलते विधायक बदला गया, तो फिर इतना लंबा मौका कांग्रेस को दिया गया, उसके बाद भाजपा पे स्विच, फिर भाजपा के बाद आरएलपी पे स्विच।
बदला गया। कांग्रेस ने भोपालगढ़ का जो मूलभूत विकास है वो कांग्रेस ने किया है। आज भी यहाँ पर एमएलए नहीं होते हुए भी माननीय मुख्यमंत्री जी ने भोपालगढ़ विधानसभा क्षेत्र चिकित्सा, शिक्षा, हर क्षेत्र में विकास, सड़कों का विकास किया है। और साथ साथ ही जो किसानों के लिए 2000 यूनिट बिजली फ्री हो, चाहे 100 यूनिट घरेलू बिजली फ्री हो, ऐसी कई सारी योजनाएं हैं जिससे कि सरकार वापस बनेगी।
देखिए, अगर यहाँ पर भाजपा और कांग्रेस दोनों के पास बराबर मौका था, आरएलपी के पास अभी पांच साल का मौका मिला है एक तरह से अपनी परफॉर्मेंस दिखाने का, अपना काम दिखाने का, तो ये कह सकते हैं कि अभी इन पांच सालों में तो इतने विकास कार्य हो जाने चाहिए थे कि आगे अभी जो आखिरी चांस दिया है आरएलपी को 2018 में, अगर पिछले चुनावों की बात कर ले तो इसके बाद भी आरएलपी के साथ जाए कांग्रेस और बीजेपी के साथ ना जाए जनता।
ऐसा है कि भोपालगढ़ शुरू से कांग्रेस का गढ़ रहा था, फिर बीजेपी आ गई और इन लोगों के काम से जनता बेखौफ हो गई थी और खूब नाराज हुई और उस बदौलत हमारी आरएलपी पार्टी यहाँ जीती है। और तीसरा विकल्प था और जीतने के बाद में पाँच साल में आज तक रिकॉर्ड है कि खूब हर विधानसभा क्षेत्र में विधानसभा की
तो ये माना जाए कि अब जो तीसरा मौका दिया है आरएलपी को, इस तीसरे मौके में इतना काम कर दिया आरएलपी ने कि इसके बाद मौका आरएलपी को ही मिलेगा, दोनों पार्टियों को नहीं।
कभी कब कभी भी नहीं होगी। ये सीट फाइनल है और रिजर्व सीट पे आरएलपी ही आएगी, चाहे कांग्रेस बीजेपी कितना भी कुछ भी कर ले। ये ये मतलब राज्य सरकार की बातें गिनाने से कभी मतलब ये पार्टी चेंज नहीं होगी और न ये विधायक बदलाव होगा।
कांग्रेस का कहना है कि विधायक यहाँ पर कांग्रेस का होना हो, लेकिन जो उनकी योजनाएं हैं, मुख्यमंत्री गहलोत ने इतना बजट जो है वो जोधपुर को दिया है, इस जगह को दिया है और योजनाएं जो है हर जगह बहुत ही अच्छे रूप से चल रही है, तो क्या कहेंगे?
मैडम, Rajasthan की जनता को पहले सब सबसे पहले यदि कुछ चाहिए तो वो चाहिए अपना घर में बहन बेटी और परिवार सुरक्षित रहे। ये बोल रहे मेरे कांग्रेस के नेता बोल रहे हैं कि अस्पताल बना दिए, उसमें डॉक्टर नहीं, स्कूल है उसमें मास्टर नहीं है, कानून नाम की चीज़ नहीं है। बिजली तो साढ़े चार साल में यहाँ के लोगों को आप पूछ लीजिए, लाइट हर हमेशा हर एक के जुबान पर एक ही शब्द होता कि बिजली आई, बिजली आई, बिजली आई, लेकिन क्या करें आती भी नहीं है।
जो आपका सवाल है ना, इसका जवाब अभी ले लेते हैं। जो सवाल किया गया है कि भाई यहाँ की जनता के पास में ना सड़कें हैं ना और अच्छी चीज है, बिजली की बात अगर की जाए तो बिजली तक नहीं आती है, तो क्या कहेंगे इस पे? जवाब देंगे भाजपा को कि क्या जवाब है इसका?
जी बिल्कुल, इस पे सीधा जवाब पड़ा ना। अपने स्टेट हाईवे दो निकल रहे हैं, एक ये नागौर से सीधा खींवसर हो रहा है, सीधी नेशनल हाईवे से जुड़ा, और एक ये पिम्पाट से सीधा आ रहा है। बाकी काम तो हुआ है, सड़कों में भी हर चीज़ में हुआ है काम।
तो नकारते हैं इनके आरोप को कि जो आरोप लगा रहे हैं कि सड़कें सही नहीं है, बाकी चीजें यहाँ पर सही नहीं है, तो उसको लेकर कहेंगे पानी की जो है यहाँ पे आपूर्ति नहीं है।
हाईएस्ट सड़कें जो है पुखराज जी गर्ग के कार्यकाल में बनी है। सबसे ज़्यादा जो नाप है ना, उसमें सबसे ज़्यादा पुखराज जी गर्ग ने और जनता के अनुरूप काम किया है। लोग कुछ कहेंगे जातिवाद से वोट दिया, न तो जातिवाद से दिया, इन लोगों के कमीशन खोरी से तंग आ गई आधी जनता। तो।
कांग्रेस के पास ऐसा कौन सा चुनावी मुद्दा है जिसको लेकर आगे जनता इस बार कांग्रेस के साथ जाएगी भोपालगढ़?
कांग्रेस के पास मुद्दे बहुत बड़े बड़े हैं। अशोक गहलोत ने Rajasthan में कितने काम कराए हैं, कितने स्कीमें लागू की है, तो आपको मालूम है। ये तो हमारे और Rajasthan में भोपालगढ़ में तो कुछ नहीं है, सिर्फ जातिवाद का मामला है, जाट ज्यादा है, हनुमान जी की वजह से आगे, बाकी इनके कुछ नहीं, वोट कहाँ मिलेंगे इनको बोतल के लिए।
पिछली बार कैसे मिल गए?
पिछली बार तो वह कमजोर पड़ गया, वो बीजेपी कमजोर पड़ गया, आठ दस साल राज करी कमजोर पड़ गया।
चलिए यहाँ से पूछना चाहते हैं, और ऐसे क्या कारण है? अभी ये कह रहे हैं कि कमजोर पड़ गए इससे आरएलपी को चुनाव, क्या सच है, कितना झूठ?
देखिए, जनता बीजेपी और कांग्रेस दोनों से फुल परेशान हो गई है, कमीशन से देखो सबसे, और पहला आरएलपी मौका ऐसा मिला है जनता को जो हर गांव गली तक एमएलए पहुंच सकता है और बच्चा बच्चा एमएलए को जानता है।
पिछले जो सत्तर सालों में काम नहीं हुआ था वो पांच सालों के अंदर काम हुआ है। पुखराज जी गर्ग के नेतृत्व में भोपालगढ़ विधानसभा में इतना विकास कार्य हुआ था। आप पिछले सत्तर सालों को उठा के देख लीजिए, यहाँ से जो विधायक चुन के जाते थे वो जयपुर और दिल्ली जाके बैठ जाते थे और लोगों के फोन अटेंड नहीं करते थे। आज आज पुखराज जी गर्ग को कोई भी आम आदमी कॉल लगाता है तो एक फोन में कॉल उठाते हैं और उनकी समस्या का समाधान करते हैं। ऐसा विधायक भोपालगढ़ को सत्तर सालों में नहीं मिला।
देखिए, इनका ये कहना है कि विधायक का जुड़ाव जनता से है और ये कह सकते हैं हर विधानसभा का एक प्रसिद्ध डायलॉग तृप्ति हम हर जगह सुनते आ रहे हैं कि पिछले इतिहास में जो काम नहीं हुआ वो इन पांच सालों में कर दिखाया। फिर उन पांच सालों का काम देखिए जनता किसी दूसरी पार्टी के साथ कैसे चली जाती है। अगर पांच साल में जनता ने इतना विकास दिखा है या फिर जनता को स्विच करने की आदत लग गई है कि कभी इस पार्टी को चुनाव, कभी इस पार्टी को चुनाव या कभी इस पार्टी को चुनाव।
बिल्कुल डिम्पल, आपने सही कहा, जनता के पास में हक है स्विच करने का। अगर यहाँ पर काम कांग्रेस ने नहीं किया था तो भाजपा को मौका दिया, भाजपा ने नहीं किया तो आरएलपी को मौका दिया। अब आरएलपी कितना कुछ काम यहाँ पर कर दिखाती है, कितना कुछ विकास कार्य आरएलपी ने किया है, क्योंकि कुछ ही दिनों बाद तस्वीर सामने आ जाएगी कि मौका आरएलपी को वापस मिलेगा या जो चुनौती है भाजपा के लिए या कांग्रेस के लिए वो यहाँ पर देखी जाएगी। तो अब तक जो बातें हमने की संक्षिप्त रूप में की और सभी से जाना, सभी समर्थकों से पूछा कि यहाँ पर उनकी पार्टी ने जनता के लिए क्या किया है। कुछ और बातें करेंगे लेकिन छोटे से ब्रेक के बाद।
ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है। लगातार वो मुद्दे हम जान रहे थे जिन चुनावी मुद्दों पर जनता वोट देती है और वाकई जनता जिन उम्मीदों से वोट देकर किसी को सत्ता में बैठाती है उनसे उम्मीद पूरी करती है कि वो वादे और वो दावे वो पूरे करेंगे जब वोट जुटाने की कोशिश करते वक्त कर रहे थे। सत्ता में आने के बाद वो वादे कितने पूरे होते हैं, चाहे बात विधायक कहीं का हो, सरकार किसी की हो, लेकिन जिसको काम करवाना होता है, ये बात हमने पहले ही सुनी है तृप्ति, जिसको काम करवाना होता है वो जनता के लिए काम जरूर करता है। किसने कितना समाज सेवा वाला काम कर दिया, विधायक कोष से कितना पैसा लगा, राज्य सरकार की योजनाएं धरातल पर कितना काम कर रही है, बात सभी पर होगी। लेकिन अब वो मुद्दे जानेंगे जिनको लेकर यहाँ की जनता चाहती है कि अब तक इन मुद्दों पर तो काम हो चुका, उनको एक बार एक तरफ कर दीजिए, लेकिन वो मुद्दे जिन पर काम होना अभी बाकी है, सरकारों तक जाए, विधायक तक जाए, काम यहाँ पर कोई भी करवाए, लेकिन उन मुद्दों पर काम जरूर होना चाहिए।
बिल्कुल, अब तक हमने आरोप प्रत्यारोप का मामला यहाँ पर देखा, उसका सिलसिला जो है शो की शुरुआत से यहाँ पर चालू है। बीजेपी कहती है कि कांग्रेस ने ये नहीं किया, कांग्रेस कहती है बीजेपी ने ये नहीं किया, आरएलपी कहती है कि अब तक जितना विकास आरएलपी ने करवाया है सत्तर साल में किसी ने नहीं किया। लेकिन आपने सही कहा डिम्पल, विधायक किसी का भी हो, सरकार किसी की भी हो, अगर नीयत है काम करवाने की तो यहाँ पर वो विधायक भी काम करवा जाता है जिनकी सरकार होती ही नहीं है सत्ता में। तो बात यहाँ पर अब तक हम लोगों ने करी कि भाई कौन से मुद्दे हैं जिसको लेकर आप लोगों ने आरोप लगाए कि भाई कांग्रेस ने नहीं किया, बीजेपी ने नहीं किया। अब वो बात जान लेते हैं जिसको लेकर आगे आने वाला जो विधायक है, चाहे वो किसी भी पार्टी का हो, वो काम करेगा। तो यहाँ के स्थानीय मुद्दों के बारे में बातचीत कर लेते हैं और शुरुआत में बीजेपी से ही करना चाहूंगी।
मुझे वो मुद्दे बताइए जो यहाँ की जनता चाहती है हो, लेकिन अब तक ना आप लोगों ने किए, ना कांग्रेस ने किए, ना आरएलपी ने किए, सभी असमर्थ रहे। लेकिन अब जो आने वाला विधायक है, चाहे वो भाजपा का हो कांग्रेस का हो, उन मुद्दों पर काम हो, वो कौन सा मुद्दा है?
मेरा गांव गजसिंहपुरा यहाँ से 20 किलोमीटर है। आप मेरे गांव में जाके देख लीजिए, आप पैदल नहीं चल सकते, जिसका आपके टीवी में अभी थोड़े दिन पहले ही चैनल पे भी दिखाया। लेकिन मुद्दे सिर्फ किताबी मुद्दे हैं, आज तक मुद्दे पूरे हुए क्या? आप पूछ लीजिए अभी जो खड़े हैं कि मेरे गांव की हालत क्या है, आप बच्चे स्कूल नहीं जा पाते हैं।
कौन सा ऐसा मुद्दा जिसको लेकर काम होना चाहिए?
ये मूलभूत आवश्यकता है, पानी, बिजली, सब सड़क है। और ये जो स्कूल वगैरह खुली है, कॉलेज खुली है, हॉस्पिटल खुले हैं, इनमें स्टाफ नहीं है।
बिजली, पानी और सुरक्षा, सुरक्षा सबसे बड़ा मुद्दा है।
यहाँ पे सबसे ज़्यादा तो चिकित्सा का मुद्दा है। इसमें ना तो अभी जो बोल रहे हैं यहाँ पे ऑन ड्यूटी, ना इसमें हॉस्पिटल में कोई डॉक्टर है, ना आज तक किसी ने बोला है कि डॉक्टर।
कौन सा ऐसा मुद्दा जो यहाँ की जो गृहिणियां हैं, महिलाएं चाहती है कि आगे जाए?
पेट्रोल पंप आज की Rajasthan का जो पास में स्टेज है गुजरात, यहाँ पेट्रोल सस्ता
का वो सस्ता यहाँ पर है, यहाँ महंगा है, उसको लेकर काम किया जाए। कौन सा मुद्दा?
किसान और दस दिन गिने कोई लोन माफ नहीं करियो, और जिको ये बिल रो कहे नहीं, पाँच सात यूनिट है और पाँच सौ रुपया बिल रहा है। ये झूठ मतलब वादा क्यों करे?
यहाँ पर आरएलपी से भी जान लेते हैं कौन से ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर यहाँ पर काम होना चाहिए। आरएलपी ने अब तक किया हो ना किया हो, लेकिन आगे आने वाले विधायक को करना चाहिए। कौन सा ऐसा मुद्दा?
जी ऐसा कोई मुद्दा बचा ही नहीं, क्योंकि सारे काम जो आया था पूरा बजट, जो जोधपुर के ऐसे विधायक हैं जिन्होंने पूरा बजट यूज कर लिया।
सारे काम करवा दिए।
और
चलिए चलिए बजट तो यूज कर लिया, फिर भी तो कुछ काम बचे होंगे। विकास तो अग्रसर है, बहुत सारे काम बचते हैं। कौन सा ऐसा काम है जिसको लेकर आगे होने चाहिए वो काम?
काम सब कुछ हो चुका है और ये सिर्फ है ना कांग्रेस बीजेपी सिर्फ जातिवादी का आरोप लगा रहे हैं।
तो ये पानी और बिजली का मुद्दा जो यहाँ पर लगातार उठाया जा रहा है, तो कहेंगे कि वो नकारेंगे उस बात को कि यहाँ पर हर एक चीज ठीक है, पानी भी आ रहा है, बिजली भी ठीक है?
मैडम मेरा गांव यहाँ से भोपालगढ़ से भोपालगढ़ विधानसभा का लास्ट गांव है खवासपुरा, उसमें पानी की बिजली की कोई समस्या नहीं है, तो भोपालगढ़ में कहाँ समस्या होगी?
क्या कहेंगे, यहाँ पर कोई मुद्दा नहीं है?
विधानसभा से पानी बिल मूलभूत सुविधा की कोई समस्या नहीं है। पानी टाइम टाइम पे आ रहा है, लाइट आ रही है, ट्यूबवेल आ रही है, सब जगह आ रहे हैं।
हमारे पार्टी का जो सुप्रीमो है हनुमान बहन, उनका सबसे बड़ा मोटो है कि युवाओं के प्रति, बेरोजगारी के प्रति, बच्चों को शिक्षा के प्रति जागृत करना। हमारा पार्टी सुप्रीमो हनुमान बेनीवाल है, वो हमेशा कहता है युवाओं को जो बेरोजगारी चल रही उसके खिलाफ आंदोलन करना।
अभी तक वो मुद्दे आपने पार्टी से होने के बावजूद तो बता दिए, समर्थक होने के बावजूद तो बता दिए, अब वो मुद्दे बताइए जो भोपालगढ़ की जनता चाहती है कि यहाँ पर कोई भी आए लेकिन करे।
देखिए, कांग्रेस सरकार ने यहाँ सबसे बड़ी जो भोपालगढ़ क्षेत्र में है बेरोजगारी की समस्या है।
चलिए, बेरोजगारी एक मुद्दा, एक मुद्दा जिसको लेकर बात करनी है, मुद्दा बताइए जिसको लेकर काम होना चाहिए।
जी, सबसे बड़ी बेरोजगारी की हमारी समस्या, बेरोजगारी पे कुछ होना चाहिए।
विकास तो एक निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, तो आरएलपी ने जो विकास पाँच साल किया है तो इनको और मौका मिलेगा तो वो विकास निरंतर
विकास और आगे कंटिन्यू होगा। बताइए कौन सा मुद्दा की और होना चाहिए भोपालगढ़ की जनता के तौर पे क्या चाहते हैं?
बिजली और पानी की
बिजली और पानी की समस्या यहाँ से बताइए, कौन सा मुद्दा जिसको लेकर काम होना चाहिए?
कोई मुद्दा बाकी नहीं रहा मानस वासो गलो कोई मुद्दा रहे ही नहीं।
जनता अब कौन सा मुद्दा है जिसको लेकर एक सॉल्व होना चाहता
का भी जहाँ तक भोपालगढ़ की भोपालगढ़ की मुद्दा चाहती है कि आने वाले समय में यहाँ पे रोजगार के अवसर सृजित हों, यहाँ पे इंडस्ट्रियल डेवलपमेंट हो।
है? भाजपा आए, कांग्रेस आए या फिर कोई तीसरा विकल्प आए, लेकिन काम वो होने चाहिए जिस विधानसभा में जिन कामों की नीड है, जिनकी जरूरत है। शिक्षा, चिकित्सा, बिजली, पानी, सड़कें, ओवरऑल विकास। और सही कहा, विकास एक निरंतर प्रक्रिया है, लेकिन वो मुद्दे जो अब तक सॉल्व होते जा रहे हैं, क्या आगे भी सॉल्व होंगे या नहीं होंगे, जनता तय करेगी। लेकिन जनता जिन उम्मीदों पर वोट देती है वो वादे कितने पूरे होंगे ये आगे देखने को मिलेंगे।
जनता है विकल्प भी ढूंढेगी, अगर काम नहीं होगा तो विकल्प ढूंढेगी और तीसरी पार्टी को मौका देगी। तो जो यहाँ पर कांग्रेस के साथ हुआ, पहले कांग्रेस का अभेद गढ़ इसे कहा जाता था, लेकिन फिर वो बीजेपी के पास आए, बीजेपी से आरएलपी के पास आए। तो अगर आरएलपी काम नहीं करेगी तो जनता फिर और किसी और को चुनेगी। तो यहाँ पर जनता के वो मुद्दे जानना बहुत जरूरी है, वो स्थानीय मुद्दे कौन से हैं जिससे जनता परेशान है, आहत है या राहत है, कितने कुछ कामों से खुश है, ये सारी बातें यहाँ पर जानने का प्रयास किया। यहाँ पर पार्टियों से भी जाना कि कौन से काम उन्होंने किए हैं, उनकी सूची जो है वो जो लिस्ट उन्होंने बताई कि भाई स्कूल खुले हैं या उप जिला अस्पताल खुले हैं, सड़कों के लिए काम हुआ है, वो सारी बात यहाँ पर जानी। जनता थोड़े ही दिनों में फैसला करने वाली है कि इस जगह पर वापस से कब्जा किसका होगा, किसने कितना काम किया है, वो तस्वीर भी आगे साफ हो जाएगी। लेकिन हमारा जो सिलसिला है हर विधानसभा क्षेत्र में जाने का, हर विधानसभा क्षेत्र में वहाँ की जो परेशानियां हैं उनको सुनने का, हमारे बैठे दर्शकों को बताने का और आगे बैठी सरकारों तक भी ये मुद्दा पहुंचाने का कि यहाँ की जनता आखिर किस चीज को लेकर परेशान है, ये जारी रहेगा। तब तक के लिए आप बने रहिए हमारे साथ। नमस्कार।
नमस्कार।